हिंदी माध्यम की पाठशाला में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम NCERT के कक्षा 9वीं के गणित की प्रशनावली 13.7 के सभी प्रश्नों को हल करेंगे। प्रश्न एक बहुत ही आसान प्रश्न है दोस्तों, उस लंबवृत्तीय शंकु का आयतन ज्ञात कीजिए। इसके प्रश्न के दो भाग हैं। पहले भाग में बोला त्रिज्या 6 सेंटीमीटर और ऊंचाई 7 सेंटीमीटर है, और दूसरे भाग में त्रिज्या 3.5 सेंटीमीटर और ऊंचाई 12 सेंटीमीटर दे रखी है। ठीक है, तो पहले हम पहले भाग को हल कर लेते हैं। शंकु बना लिया हमने। ठीक है, हमें दिया गया है शंकु की त्रिज्या पहले भाग में 6 सेंटीमीटर, तो हमने लिख लिया आर बराबर 6 सेंटीमीटर। ठीक है, शंकु की त्रिज्या 6 सेंटीमीटर लिख लिया हमने, और हमें दिया गया है शंकु की ऊंचाई 7 सेंटीमीटर है। ठीक है, शंकु की ऊंचाई लिख ली हमने 7 सेंटीमीटर। अब दोस्तों अध्याय 13 के परिचय के वीडियो में हमने पढ़ा था शंकु के आयतन का सूत्र होता है 1/3 गुणा पाई आर स्क्वायर एच। ठीक है, पाई का मान हमें पता है, आर का मान हमें दिया हुआ है, एच का मान हमें दिया हुआ है, तो सबके मान रख देते हैं। तो शंकु का आयतन हो जाएगा 1/3, पाई की जगह रख देंगे 22/7। ठीक है, आर स्क्वायर मतलब आर की जगह रख देंगे 6, तो 6 का वर्ग हो जाएगा, और एच है हमारा 7, तो एच की जगह रख देंगे हम 7। ठीक है, 7 से 7 कट जाएगा हमारा। ठीक है, तो क्या बचेगा शंकु का आयतन 1/3, 7 ये नीचे वाला कट गया तो बचा 22, और 6 का वर्ग, 6 का स्क्वायर हो जाएगा 6 गुणा 6। ठीक है, अब ये 6 से इस 3 को काटेंगे तो 2 बचेगा ऊपर, तो हमारा शंकु का आयतन आ जाएगा 22 गुणा 2 गुणा 6। ठीक है, इसको हल कर लेंगे तो शंकु का आयतन हमारा आ जाएगा 264 सेंटीमीटर क्यूब। यही हमारे प्रश्न के पहले भाग का उत्तर है, 264 सेंटीमीटर क्यूब। जैसे भाग एक को हल किया था बिल्कुल वैसे ही भाग दो को हल करेंगे। ठीक है, शंकु बना लिया हमने। ठीक है, हमें दिया गया है शंकु की त्रिज्या 3.5 सेंटीमीटर, तो आर बराबर 3.5 सेंटीमीटर हो गया, और ऊंचाई दे रखी है 12 सेंटीमीटर, तो एच बराबर 12 सेंटीमीटर हो गया हमारा। अब हमने शंकु, शंकु के आयतन का सूत्र लिख देते हैं 1/3 पाई आर स्क्वायर एच, सबके मान रख देते हैं। 1/3 पाई 22/7 रख दिया, आर 3.5 दे रखा है तो आर की जगह 3.5 रख दिया और एच की जगह 12 रख दिया। ठीक है, अब 3.5 का वर्ग को खोल दिया हमने। ठीक है, 1/3 तो 1/3 रहा, 22/7 22/7 रहा, 3.5 का वर्ग हो गया 3.5 गुणा 3.5। ठीक है, अब गुणा 12। ठीक है, अब आप देखिए ये जो 12 है इसको 3 से काटेंगे तो 4 बचेगा यहाँ पर। ठीक है, और 3.5 को 7 से काटेंगे तो 0.5, तो हमारा क्या बचेगा 22 गुणा 0.5 गुणा 3.5 गुणा 4। ठीक है, इसको हल करेंगे। ठीक है, तो 22 गुणा 0.5 हो जाएगा 11, और 3.5 गुणा 4 हो जाएगा हमारा 14। ठीक है, और 11 गुणा 14 हो जाएगा हमारा 154। तो शंकु का आयतन हमारा आ जाएगा 154 सेंटीमीटर क्यूब। यही हमारे प्रश्न के दूसरे भाग का उत्तर है दोस्तों। प्रश्न दो में दोस्तों हमें दिया गया है शंकु के आकार के उस बर्तन की लीटरों में धारिता ज्ञात कीजिए। ठीक है, लीटरों में बताना है हमें अपना उत्तर। लीटरों में धारिता मतलब आयतन ही होता है। लीटरों में आयतन ज्ञात कीजिए जिसकी दो भाग हैं इसके, पहले भाग में दिया गया त्रिज्या सात सेंटीमीटर और तिर्यक ऊंचाई पच्चीस सेंटीमीटर। दूसरे भाग में हमें ऊंचाई दे रखी है बारह सेंटीमीटर और तिर्यक ऊंचाई दे रखी है तेरह सेंटीमीटर। पहले हम पहले भाग को हल कर लेते हैं। शंकु बना लिया एक हमने, हमें दिया गया है बर्तन की त्रिज्या सात सेंटीमीटर, तो आर बराबर सात सेंटीमीटर हो गया हमारा। और हमें दिया गया है बर्तन की तिर्यक ऊंचाई पच्चीस सेंटीमीटर है, ठीक है, तो एल बराबर पच्चीस सेंटीमीटर हो गया हमारा, ठीक है, तिर्यक ऊंचाई पच्चीस सेंटीमीटर हो गई। अब हम मान लेते हैं कि बर्तन की ऊंचाई कितनी है, एच है, ये हमने मान लिया, ठीक है, बर्तन की ऊंचाई एच है, ठीक है। अब हमने अध्याय 13 में पढ़ा था कि तिर्यक ऊंचाई बराबर होता है अंडर रूट के अंदर आर स्क्वायर धन एच स्क्वायर, आर मतलब त्रिज्या, एच मतलब ऊंचाई, ठीक है। हमें ऊंचाई नहीं पता है, तिर्यक ऊंचाई और आर पता है, ठीक है। तो अब दोनों तरफ हम वर्ग ले लेंगे तो क्या हो जाएगा, एल स्क्वायर बराबर आर स्क्वायर धन एच स्क्वायर, ठीक है, अंडर रूट चला जाएगा क्योंकि यहाँ पे स्क्वायर कर दिया। अब हम क्या करते हैं, आर स्क्वायर धन एच स्क्वायर को इस तरफ ले आते हैं और एल स्क्वायर को उस तरफ ले आते हैं, ठीक है। तो हम लिख सकते हैं आर स्क्वायर धन एच स्क्वायर बराबर एल स्क्वायर, एक ही बात है, ठीक है। अब आर के और एल के मान रख देते हैं हम, ठीक है। आर स्क्वायर मतलब सात का स्क्वायर धन एच स्क्वायर एच हमें निकालना है, बराबर एल स्क्वायर, एल मतलब पच्चीस जो दिया हुआ है रख दिया हमने, सात का वर्ग हो जाएगा हमारा उनचास, एच स्क्वायर तो निकालना है, पच्चीस का वर्ग हो जाएगा छह सौ पच्चीस। अब उनचास को हम दाईं तरफ ले जाएंगे तो हो जाएगा एच स्क्वायर बराबर छह सौ पच्चीस माइनस उनचास, ठीक है। एच स्क्वायर छह सौ पच्चीस में से उनचास घटाएंगे तो पाँच सौ छिहत्तर मिलेगा। अब एच क्या हो जाएगा, अंडर रूट पाँच सौ छिहत्तर, ठीक है। अब पाँच सौ छिहत्तर का हम गुणनखंड कर लेते हैं तो ये चौबीस गुणा चौबीस होता है पाँच सौ छिहत्तर, तो एच बराबर हो जाएगा अंडर रूट के अंदर चौबीस गुणा चौबीस, ठीक है। तो अंडर रूट के बाहर क्या आ जाएगा चौबीस, तो एच ऊंचाई हमारी आ गई चौबीस सेंटीमीटर, ऊंचाई आ गई चौबीस सेंटीमीटर, ठीक है। ऊंचाई हमने क्यों निकाली यहाँ पर, क्योंकि आयतन का सूत्र होता है एक बटा तीन पाई आर स्क्वायर एच, तो एच निकालना हमारे लिए जरूरी था, तो हमने एच निकाल लिया चौबीस। दोस्तों त्रिज्या तो हमें दे रखी थी सात सेंटीमीटर, ऊंचाई हमने निकाल ली चौबीस सेंटीमीटर। अब हम जानते हैं शंकु के आयतन का सूत्र होता है एक बटा तीन गुणा pi r square h, pi हमें पता है बाईस बटे सात, आर दिया हुआ है और एच हमने निकाल लिया है, मान रख देंगे तो बर्तन का आयतन कितना हो जाएगा एक बटा तीन, पाई की जगह रख देंगे बाईस बटे सात, आर सात दिया हुआ है तो सात का स्क्वायर गुणा एच चौबीस निकाला तो चौबीस, ठीक है। अब तीन से चौबीस को काटेंगे तो यहाँ पे आठ बचेगा, ठीक है। चौबीस में तीन का भाग देंगे तो आठ बचेगा, ठीक है। तो ये एक बटा तीन चला जाएगा। अब बाईस बटे सात को लिखा बाईस बटे सात, सात के वर्ग को लिखा सात गुणा सात, और चौबीस में तीन का भाग दे गया था तो आठ बचा। अब एक सात से एक सात को काट देंगे, ठीक है, तो हमारा क्या बचेगा बर्तन का आयतन बाईस गुणा सात, ये सात तो चला जाएगा, बाईस गुणा सात गुणा आठ, बाईस गुणा सात गुणा आठ, ठीक है। इसको हल करेंगे तो बर्तन का आयतन हमारा आ जाएगा बारह सौ बत्तीस सेंटीमीटर क्यूब, ठीक है। अब हम जानते हैं एक हज़ार सेंटीमीटर क्यूब किसके बराबर होता है, एक लीटर के। ऐसा हम क्यों कर रहे हैं, क्योंकि हमें धारिता लीटर में बतानी है, ठीक है। एक हज़ार सेंटीमीटर क्यूब होता है एक लीटर, तो एक सेंटीमीटर क्यूब कितना होगा, एक बटे एक हज़ार लीटर, ठीक है, क्योंकि एक हज़ार नीचे चला जाएगा। यहाँ पे हमारा उत्तर कितना, बारह सौ बत्तीस सेंटीमीटर क्यूब, तो बारह सौ बत्तीस सेंटीमीटर क्यूब कितना होगा, बारह सौ बत्तीस गुणा एक बटे एक हज़ार, ये लीटर में आ जाएगा, ठीक है। इसको हल करेंगे, ठीक है, तीन जीरो है तो तीन अंकों के आगे दशमलव लग जाएगा, तो बारह सौ बत्तीस सेंटीमीटर क्यूब हो जाएगा एक दशमलव दो तीन दो लीटर। ठीक है, तो हम कह सकते हैं कि बर्तन का आयतन कितना है, एक दशमलव दो तीन दो लीटर। यही हमारे प्रश्न के पहले भाग का उत्तर है दोस्तों। भाग को हल कर लेते हैं जिसमें हमें ऊंचाई दे रखी है और तिर्यक ऊंचाई दे रखी है। ठीक है, तो हमने शंकु बना लिया, हमें दिया हुआ है बर्तन की ऊंचाई एच बराबर बारह सेंटीमीटर। ठीक है, ऊंचाई बारह सेंटीमीटर दे रखी है हमें, और आयतन के लिए हमें pi r square h, r और एच चाहिए होता है, लेकिन आर नहीं दिया, त्रिज्या नहीं दी। क्या दे रखा हमें, बर्तन की तिर्यक ऊंचाई तेरह सेंटीमीटर, तो एल बराबर तेरह सेंटीमीटर दे रखा है। तो हम मान लेते हैं कि जो बर्तन की त्रिज्या है वो कितनी है, आर है। अब हम जानते हैं एल बराबर होता है अंडर रूट के अंदर आर स्क्वायर धन एच स्क्वायर। ठीक है, एल दिया हुआ है, एच दिया हुआ है, तो आर आ जाएगा यहाँ पर। तो दोनों तरफ क्या कर लेंगे, स्क्वायर कर लेंगे, तो क्या आ जाएगा हमारा एल स्क्वायर बराबर आर स्क्वायर धन एच स्क्वायर। अब बस एल आर स्क्वायर धन एच स्क्वायर को हम बाईं तरफ ले जाएंगे, एल स्क्वायर को दाईं तरफ ले जाएंगे, एक ही बात है। आर स्क्वायर धन एच स्क्वायर बराबर हो गया एल स्क्वायर। ठीक है, एच और एल के मान रख देंगे, आर स्क्वायर धन एच की जगह रख देंगे बारह, तो बारह का स्क्वायर बराबर एल स्क्वायर है, तो एल की जगह रख देंगे तेरह बराबर तेरह का स्क्वायर। ठीक है, तो ये हो जाएगा आर स्क्वायर बारह का स्क्वायर होता है एक सौ चवालीस बराबर तेरह का स्क्वायर होता है एक सौ उनहत्तर। अब एक सौ चवालीस को हम दाईं तरफ ले जाएंगे तो निगेटिव हो जाएगा, ऋण का हो जाएगा, तो आर स्क्वायर आ जाएगा हमारा एक सौ उनहत्तर माइनस एक सौ चवालीस। ठीक है, तो ये कितना हो जाएगा पच्चीस, तो आर स्क्वायर हमारा आ जाएगा पच्चीस। ठीक है, आर स्क्वायर हमारा पच्चीस आ गया, तो आर क्या होगा अंडर रूट पच्चीस। ठीक है, अंडर रूट पच्चीस कितना होगा, अंडर रूट के अंदर पाँच गुणा पाँच। ठीक है, आर बराबर अंडर रूट के अंदर पाँच गुणा पाँच, तो आर हमारा आ जाएगा पाँच सेंटीमीटर। ठीक है, तो हमारी त्रिज्या कितनी आ गई, पाँच सेंटीमीटर। आगे बढ़ते हैं। ठीक है, ऊंचाई हमें दे रखी, त्रिज्या हमने निकाल ली। हम जानते हैं शंकु के आयतन का सूत्र एक बटा तीन पाई आर स्क्वायर एच, सबके मान रख देंगे तो बर्तन का आयतन हो जाएगा एक बटा तीन, पाई की जगह रख देंगे बाईस बटे सात, आर की जगह रख देंगे पाँच और एच की जगह रख देंगे बारह, तो ये हो जाएगा पाँच का वर्ग गुणा बारह, बारह में तीन का भाग देंगे तो बचेगा चार, तो आखिरी में हमने चार लिख दिया, बाईस बटे सात को वैसे ही लिख दिया बाईस बटे सात, और पाँच के वर्ग को हमने लिख दिया पाँच गुणा पाँच। ठीक है, अब आप देखिए पाँच गुणा पाँच पच्चीस गुणा चार सौ, सौ गुणा बाईस बाईस सौ, तो हमने लिख दिया बाईस सौ बटे सात सेंटीमीटर क्यूब। हम जानते हैं एक हजार सेंटीमीटर क्यूब होता है एक लीटर, एक सेंटीमीटर क्यूब होगा एक बटे एक हजार लीटर, और यहाँ पे हमें कितना सेंटीमीटर क्यूब निकालना है बाईस सौ बटे सात, तो बाईस सौ बटे सात सेंटीमीटर क्यूब कितना होगा बाईस सौ बटे सात गुणा एक बटे एक हजार। ठीक है, दो जीरो से दो जीरो काट देंगे। ठीक है, तो ये बचेगा बाईस बटे सात गुणा दस सत्तर, बाईस बटे सत्तर, फिर दो से भाग देंगे तो बचेगा ग्यारह बटे पैंतीस, तो हमारा आ जाएगा ग्यारह बटे पैंतीस लीटर। तो हम कह सकते हैं कि बर्तन का आयतन कितना होगा ग्यारह बटे पैंतीस लीटर। यही हमारे प्रश्न के दूसरे भाग का उत्तर है दोस्तों।
बहुत ही आसान प्रश्न है दोस्तों। प्रश्न तीन में हमें दिया गया है एक शंकु की ऊंचाई पंद्रह सेंटीमीटर है, यदि इसका आयतन पंद्रह सौ सत्तर सेंटीमीटर क्यूब है तो इसके आधार की त्रिज्या ज्ञात कीजिए। और कहा गया है कि पाई का मान हमें प्रयोग करना है तीन दशमलव एक चार। ठीक है, तो हमने एक शंकु बना लिया, हमें दिया गया शंकु की ऊंचाई पंद्रह सेंटीमीटर है तो एच बराबर हमने पंद्रह सेंटीमीटर ले लिया। ठीक है, और हमें दिया गया शंकु का आयतन जो है पंद्रह सौ सत्तर सेंटीमीटर क्यूब है, ये हमें प्रश्न में दिया गया है। अब हम मान लेते हैं कि शंकु की जो त्रिज्या है वो है आर, स्मॉल आर. ठीक है, शंकु की त्रिज्या हमने आर मान ली जो कि हमें ज्ञात करनी है। ठीक है, हम जानते हैं शंकु का आयतन होता है एक बटा तीन पाई आर स्क्वायर एच। ठीक है, ये हम जानते हैं। तो एक बटा तीन पाई आर स्क्वायर एच किसके बराबर होगा, शंकु का आयतन जो पंद्रह सौ सत्तर दे रखा है तो पंद्रह सौ सत्तर सेंटीमीटर क्यूब के। अब पाई आर और एच के, आर तो निकालना है, पाई और एच के मान रख देते हैं हम। पाई का मान हमें कितना दे रखा है तीन दशमलव एक चार, एक बटा तीन पाई की जगह रखा हमने तीन दशमलव एक चार, आर का मान हमें ज्ञात करना है तो आर स्क्वायर ही रहेगा ये, एच हमें पंद्रह दे रखा है तो एच की जगह रख दिया पंद्रह बराबर पंद्रह सौ सत्तर। ठीक है, पंद्रह में तीन का भाग देंगे तो बचेगा हमारा पाँच, तो ये आ जाएगा हमारा तीन दशमलव एक चार गुणा आर का स्क्वायर गुणा पाँच बराबर पंद्रह सौ सत्तर। अब तीन दशमलव एक चार में हम पाँच का गुणा करेंगे तो हमें मिलेगा पंद्रह दशमलव सात, तो ये हो जाएगा पंद्रह दशमलव सात गुणा आर का स्क्वायर बराबर पंद्रह सौ सत्तर। अब पंद्रह दशमलव सात को दाईं तरफ ले जाएंगे तो नीचे आ जाएगा, तो हमारा आर स्क्वायर बराबर आ जाएगा पंद्रह सौ सत्तर बट्टे पंद्रह दशमलव सात। ठीक है, अब पंद्रह सौ सत्तर में पंद्रह दशमलव सात का भाग देंगे तो हमें कितना मिलेगा सौ, तो आर स्क्वायर हमारा आ जाएगा सौ, तो आर कितना हो जाएगा अंडर रूट के अंदर सौ। ठीक है, सौ होता है दस गुणा दस, तो आर हो जाएगा अंडर रूट के अंदर दस गुणा दस, तो आर आ जाएगा हमारा दस सेंटीमीटर। यही हमें ज्ञात करना था आधार की त्रिज्या, तो आधार की त्रिज्या हमारी कितनी आ गई आर बराबर दस सेंटीमीटर। यही हमारे इस प्रश्न का उत्तर है दोस्तों। बहुत ही आसान प्रश्न है दोस्तों। प्रश्न चार में हमें दिया गया यदि नौ सेंटीमीटर ऊंचाई वाले एक लंबवृत्तीय शंकु का आयतन अड़तालीस पाई सेंटीमीटर क्यूब है, ठीक है, तो पाई के साथ दिया अड़तालीस पाई सेंटीमीटर क्यूब है, तो इसके आधार का व्यास ज्ञात कीजिए। ठीक है, तो पहले हम त्रिज्या ज्ञात कर लेंगे फिर व्यास ज्ञात कर लेंगे। तो एक शंकु है, हमें दिया गया है इसकी ऊंचाई नौ सेंटीमीटर है, तो एच बराबर हमने नौ सेंटीमीटर मान लिया। ठीक है, और हमें दे रखा है शंकु का आयतन अड़तालीस पाई सेंटीमीटर क्यूब। ठीक है, हम मान लेते हैं कि शंकु की त्रिज्या आर है। ठीक है, हम जानते हैं कि शंकु के आयतन का सूत्र होता है एक बटा तीन पाई आर स्क्वायर एच, तो एक बटा तीन पाई आर स्क्वायर एच किसके बराबर हो जाएगा अड़तालीस पाई के, क्योंकि शंकु का आयतन हमें अड़तालीस पाई सेंटीमीटर क्यूब दे रखा है। ठीक है, अब पाई इससे पाई कट जाएगा, तो एक बटा तीन आर स्क्वायर एच किसके, एक बटा तीन आर स्क्वायर एच हो जाएगा हमारा अड़तालीस के बराबर। एच का मान हम रख देंगे नौ, तो एक बटा तीन गुणा आर स्क्वायर नौ। ठीक है, नौ में से तीन का भाग जाएगा तो तीन हो जाएगा, तो तीन गुणा आर स्क्वायर हो जाएगा हमारा अड़तालीस। ठीक है, तीन गुणा आर स्क्वायर हमारा हो जाएगा अड़तालीस। ठीक है, अब तीन चला जाएगा अड़तालीस के नीचे, तो आर स्क्वायर होगा अड़तालीस बटा तीन। ठीक है, अड़तालीस बटा तीन होता है हमारा सोलह, आर स्क्वायर हमारा आ जाएगा सोलह, आर हो जाएगा हमारा अंडर रूट सोलह, सोलह को हम लिख सकते हैं चार गुना चार, तो आर हो जाएगा अंडर रूट के अंदर चार गुना चार, तो त्रिज्या हमारी आर आ जाएगी चार सेंटीमीटर। पर हमें क्या निकालना है, व्यास। व्यास हम जानते हैं दोस्तों क्या होता है, व्यास होता है दो गुना त्रिज्या, तो डी हो जाएगा दो गुना आर, आर हमने निकाल लिया चार सेंटीमीटर, तो डी हो जाएगा दो गुना चार, यानी कि डी बराबर आठ सेंटीमीटर। तो आधार का व्यास हमारा कितना आ गया, आठ सेंटीमीटर। और यही हमारे इस प्रश्न का उत्तर है दोस्तों। प्रश्न पांच में दोस्तों हमें दिया गया है ऊपरी व्यास साढ़े तीन मीटर वाले शंकु के आकार का एक गड्ढा बारह मीटर गहरा है, इसकी धारिता किलोलीटरों में कितनी होगी। ठीक है, यानी कि उसका आयतन बताना है हमें। तो इस प्रकार का गड्ढा है, ठीक है, इस प्रकार, तो इस गड्ढे की जो है हमें धारिता बतानी है कि इसमें कितना पानी आ सकता है। ठीक है, तो दिया गया है कि गड्ढे की गहराई बारह मीटर, तो गहराई ऊंचाई एक ही चीज होती है दोस्तों, हम जानते हैं। ठीक है, ऊपर से देखते हैं तो गहराई, नीचे से देखते हैं तो ऊंचाई। तो हमने मान लिया एच बराबर बारह मीटर और हमें दे रखा है गड्ढे का ऊपरी व्यास साढ़े तीन मीटर है। ठीक है, व्यास से हमारा काम होता नहीं, हमें त्रिज्या निकालनी होगी। तो गड्ढे की त्रिज्या कितनी होगी, आर बराबर व्यास बटे दो, डी बटा दो, डी है साढ़े तीन, तो साढ़े तीन बटा दो, तो हमारी त्रिज्या आ जाएगी एक दशमलव सात पाँच मीटर। ठीक है, तो हमने लिख दिया एक दशमलव सात पाँच मीटर हमारी त्रिज्या आ गई। अब हम जानते हैं शंकु के आयतन का सूत्र होता है एक बटा तीन पाई आर स्क्वायर एच। ठीक है, हमें सारे मान पता है पाई का, आर का और एच का, तो हम रख देते हैं यहाँ पर। तो गड्ढे का आयतन आ जाएगा एक बटा तीन, पाई की जगह रख दिया बाईस बटे सात, आर की जगह रख दिया एक दशमलव सात पाँच, तो ये हो जाएगा एक दशमलव सात पाँच का वर्ग, और एच की जगह रख दिया हमने बारह। ठीक है, अब आप देखिए ये जो तीन है और ये जो बारह है, ठीक है, बारह में इस तीन का भाग देंगे तो हमें मिलेगा ये वाला चार। ठीक है, ये चार मिलेगा हमें। ठीक है, तो ये चार लिख दिया हमने। अब ये तीन चला जाएगा हमारा, तो क्या बचेगा हमारा बाईस बटे सात, तो बाईस बटे सात लिख दिया। एक दशमलव सात पाँच का वर्ग है स्क्वायर, तो दो बार लिख दिया एक दशमलव सात पाँच गुणा एक दशमलव सात पाँच। अब आप देखिए ये जो चार है और ये एक दशमलव सात पाँच, इन दोनों का गुणा करेंगे तो हमें मिलेगा सात। ठीक है, तो इस सात को हम इस सात से काट देंगे। ठीक है, तो ये दोनों चले जाएंगे, सात भी चला जाएगा, एक दशमलव सात पाँच और चार भी चला जाएगा। तो गड्ढे का आयतन कितना बचेगा हमारा, सिर्फ बाईस और एक दशमलव सात पाँच, बाईस गुणा एक दशमलव सात पाँच, तो गड्ढे का आयतन हमारा आ जाएगा अड़तीस दशमलव पाँच मीटर क्यूब। गड्ढे का आयतन हमारा आ जाएगा अड़तीस दशमलव पाँच मीटर क्यूब। लेकिन हमसे किसमें पूछा है, किलोलीटर में। हम जानते हैं एक मीटर क्यूब बराबर एक किलोलीटर होता है, तो अड़तीस दशमलव पाँच मीटर क्यूब कितना होगा, अड़तीस दशमलव पाँच किलोलीटर होगा। तो हम कह सकते हैं गड्ढे का आयतन कितना होगा, अड़तीस दशमलव पाँच किलोलीटर। ठीक है, तो हमारा उत्तर आ गया अड़तीस दशमलव पाँच किलोलीटर। छह प्रश्न छह में दोस्तों हमें दिया गया एक लंबवृत्तीय शंकु का आयतन नौ हजार आठ सौ छप्पन सेंटीमीटर क्यूब है। यदि इसके आधार का व्यास अट्ठाईस सेंटीमीटर है तो ज्ञात कीजिए। प्रश्न के तीन भाग है, पहले भाग में शंकु की ऊंचाई, दूसरे भाग में शंकु की तिर्यक ऊंचाई और तीसरे भाग में शंकु का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल। तो हम पहले भाग को हल कर लेते हैं। शंकु बना लिया, शंकु का आयतन 9856 सेंटीमीटर क्यूब हमें दे रखा है प्रश्न में, ठीक है, और हमें दे रखा है शंकु का व्यास 28 सेंटीमीटर, तो डी बराबर 28 सेंटीमीटर हो गया। तो व्यास से कुछ होता नहीं है, हमें त्रिज्या निकालनी पड़ती है। शंकु की त्रिज्या हो जाएगी आर बराबर डी बटा दो, अर्थात व्यास बटे दो, व्यास है अट्ठाईस, तो ये हो जाएगा अट्ठाईस बटे दो, अट्ठाईस में दो का भाग देंगे तो बच मिलेगा चौदह, तो त्रिज्या हो गई हमारी चौदह सेंटीमीटर, ठीक है। अब हम मान लेते हैं ये चौदह सेंटीमीटर त्रिज्या हो गई हमारी। अब हम मान लेते हैं कि शंकु की ऊंचाई कितनी है, एच है। हम जानते हैं शंकु के आयतन का सूत्र होता है एक बटा तीन पाई आर स्क्वायर एच, ठीक है। तो एक बटा तीन पाई आर स्क्वायर एच किसके बराबर हो जाएगा, शंकु के आयतन के आठ हजार पाँच सौ छप्पन के। अब हम मान रख देते हैं पाई एक बटा तीन, ठीक है, पाई की जगह रख देंगे बाईस बटा सात, आर हमें कितना दे रखा है चौदह, तो आर की जगह रख दिया चौदह और एच हमें ज्ञात करना है बराबर नौ हजार आठ सौ छप्पन। अब चौदह को खोल लेंगे, चौदह के वर्ग को, तो ये आ जाएगा एक बटा तीन गुणा बाईस बटा सात, चौदह के वर्ग को खोला तो आ जाएगा चौदह गुणा चौदह गुणा एच बराबर नौ हजार आठ सौ छप्पन। अब ये जो सात है और ये जो चौदह है, ठीक है, चौदह में सात का भाग देंगे तो दो बचेगा, ठीक है। तो एक बटा तीन को एक बटा तीन लिखा, सात चला गया ये वाला, तो बाईस को बाईस लिखा, ये चौदह का दो बचा, फिर गुणा चौदह गुणा एच बराबर नौ हजार आठ सौ छप्पन, ठीक है। तो ये जो दो है ये कहाँ से आया, चौदह में दो, सात का भाग देने से, ठीक है। तो एच बराबर कितना हो जाएगा, नौ हजार आठ सौ छप्पन बटे, ठीक है, अब ये तीन ऊपर चला जाएगा और बाईस गुणा दो गुणा चौदह नीचे चला जाएगा, वो लिख दिया हमने। इसको हल करेंगे तो एच आ जाएगा हमारा अड़तालीस सेंटीमीटर। तो शंकु की ऊंचाई हमारी कितनी आ गई, अड़तालीस सेंटीमीटर। यही हमारे प्रश्न के पहले भाग का उत्तर है, एच बराबर अड़तालीस सेंटीमीटर। हल कर लेते हैं, शंकु की तिर्यक ऊंचाई ज्ञात करनी है, तो शंकु की त्रिज्या और शंकु की ऊंचाई हमें पता है, ठीक है। तो मान लेते हैं शंकु की तिर्यक ऊंचाई क्या है, स्मॉल एल, ठीक है। अब हमने सूत्र पढ़ा था अध्याय 13 के परिचय के वीडियो में, एल बराबर अंडर रूट के अंदर आर स्क्वायर धन एच स्क्वायर, आर और एच के मान पता है तो रख देंगे, तो एल बराबर हो जाएगा आर की जगह रख देंगे चौदह और एच की जगह रख देंगे अड़तालीस, तो ये हो जाएगा चौदह का वर्ग धन अड़तालीस का वर्ग, ठीक है। चौदह का वर्ग होता है एक सौ छियानवे, अड़तालीस का वर्ग होता है दो हजार तीन सौ चार, तो एल बराबर अंडर रूट के अंदर एक सौ छियानवे धन दो हजार तीन सौ चार, इन दोनों को जोड़ेंगे तो मिलेगा पच्चीस सौ, तो एल बराबर हो जाएगा अंडर रूट के अंदर पच्चीस सौ, पच्चीस सौ के गुणनखंड करेंगे तो होगा पचास गुणा पचास, तो एल हो जाएगा अंडर रूट के अंदर पचास गुणा पचास, तो अंडर रूट के बाहर आ जाएगा एक पचास, तो एल बराबर आ जाएगा हमारा पचास सेंटीमीटर। तो तिर्यक ऊंचाई हमारी आ गई पचास सेंटीमीटर। तो प्रश्न के दूसरे भाग का हमारा उत्तर होगा शंकु की तिर्यक ऊंचाई एल बराबर पचास सेंटीमीटर। अब प्रश्न के तीसरे भाग में हमसे पूछा शंकु का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, तो हमें आर पता है और एल पता है, ठीक है। तो शंकु के वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल का सूत्र हमें पता है पाई आर एल, ठीक है। मान रख देते हैं, पाई की जगह रख देंगे बाईस बटे सात, आर हमें पता है चौदह और एल हमें पता है पचास, तो हमने रख दिया, ठीक है। चौदह में सात का भाग देंगे तो दो मिलेगा, ठीक है। तो ये हो जाएगा बाईस गुणा दो गुणा पचास, दो गुणा पचास कितना हो जाएगा सौ, तो ये हो जाएगा बाईस गुणा सौ, बाईस गुणा सौ हो जाएगा हमारा बाईस सौ, ठीक है। तो शंकु का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल हमारा आ जाएगा बाईस सौ सेंटीमीटर स्क्वायर। और यही हमारे प्रश्न के तीसरे भाग का उत्तर है दोस्तों।
प्रश्न सात, बहुत ही आसान प्रश्न है दोस्तों ये। इस प्रश्न में कहा गया भुजाओं पाँच सेंटीमीटर, बारह सेंटीमीटर और तेरह सेंटीमीटर वाले एक समकोण त्रिभुज एबीसी को भुजा बारह सेंटीमीटर के परित घुमाया जाता है, इस प्रकार प्राप्त ठोस का आयतन ज्ञात कीजिए। ठीक है, तो हम पहले तो समकोण त्रिभुज बना लेते हैं। ये पाँच सेंटीमीटर की भुजा बना ली, फिर बारह सेंटीमीटर की भुजा बना ली और इसका कर्ण होगा तेरह सेंटीमीटर का, क्योंकि समकोण त्रिभुज में सबसे बड़ी भुजा होती है समकोण। फिर कहा गया है कि त्रिभुज एबीसी, ये त्रिभुज एबीसी है समकोण त्रिभुज, इसमें भुजा बारह सेंटीमीटर की भुजा के परित इसको घुमाते हैं। ठीक है, बारह सेंटीमीटर की भुजा कौन सी है, ये वाली। ठीक है, तो इसके चारों तरफ एसी से घुमाते हैं। ठीक है, तो हमें कैसी आकृति मिलेगी, एक शंकु के आकार की आकृति। तो हमें बोला गया है कि इस प्रकार प्राप्त ठोस का आयतन ज्ञात कीजिए। ठीक है, तो मतलब इस शंकु का आयतन ज्ञात करना है हमें। तो त्रिभुज एबीसी को भुजा 12 सेंटीमीटर के परित घुमाने पर हमें एक ठोस शंकु प्राप्त होगा। ठीक है, तो हमें क्या प्राप्त होगा, शंकु। अब दोस्तों इस शंकु की त्रिज्या कितनी होगी, पांच सेंटीमीटर। ये देखिए यही त्रिज्या है, त्रिज्या आर बराबर हो गई पांच सेंटीमीटर और ऊंचाई एच बराबर हो गया बारह सेंटीमीटर। ठीक है, अब हम जानते हैं शंकु के आयतन का सूत्र एक बटा तीन पाई आर स्क्वायर एच, मान रख देंगे हम। ठीक है, एक बटा तीन पाई को पाई रहने दिया यहाँ पर, आर की जगह रख दिया पांच और एच की जगह रख दिया बारह, तो ये होगा पांच का वर्ग गुणा बारह। ठीक है, अब ये बारह में तीन का भाग देंगे तो हमें कितना मिलेगा, चार। ठीक है, तो ये चार हो गया, बारह और तीन निकल लेगा, निकल जाएगा। ठीक है, तो कितना बचेगा, पाई, और पांच का वर्ग होगा पांच गुणा पांच। ठीक है, अब आप देखिए पांच गुणा पांच पच्चीस, पच्चीस गुणा चार सौ। ठीक है, तो ये हमारा कितना आ जाएगा, सौ पाई। तो शंकु का आयतन हमारा आ जाएगा सौ पाई सेंटीमीटर क्यूब, और यही हमारे इस प्रश्न का उत्तर होगा दोस्तों। ठीक है, अब इस प्रश्न का उत्तर याद रखिएगा आप, क्योंकि प्रश्न आठ में इस प्रश्न के उत्तर का हमें उपयोग करना है। ठीक है, तो इस प्रश्न का उत्तर याद रखिएगा प्रश्न आठ को हल करते समय। प्रश्न आठ बिल्कुल प्रश्न सात की तरह ही है। ठीक है, यदि प्रश्न सात के त्रिभुज एबीसी को यदि भुजा पांच सेंटीमीटर के परित घुमाया जाए तो इस प्रकार प्राप्त ठोस का आयतन ज्ञात करें। ठीक है, जैसे प्रश्न सात में ज्ञात किया था। फिर बोला है प्रश्न सात और प्रश्न आठ में प्राप्त किए गए दोनों ठोसों के आयतन का अनुपात भी ज्ञात कीजिए। ठीक है, तो हम समकोण त्रिभुज बना लेते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे आधार हो जाएगा बारह सेंटीमीटर का बीसी और जो लंब है वो हो जाएगा पांच सेंटीमीटर का एबी और कर्ण हो जाएगा तेरह सेंटीमीटर का। ठीक है, अब हमें पांच सेंटीमीटर के परित घुमाना है। ठीक है, पांच सेंटीमीटर के परित घुमाएंगे तो हमें एक शंकु मिलेगा। तो हम कह देंगे त्रिभुज एबीसी को पांच सेंटीमीटर के परित घुमाने पर हमें एक ठोस शंकु प्राप्त होगा। अब इस शंकु की त्रिज्या कितनी होगी, बारह सेंटीमीटर। ठीक है, इस शंकु की ऊंचाई कितनी होगी, एच बराबर पांच सेंटीमीटर। ठीक है, पांच सेंटीमीटर। हम जानते हैं शंकु का आयतन का सूत्र होता है एक बटा तीन पाई आर स्क्वायर एच। ठीक है, एक बटा तीन पाई रख दिया, आर की जगह कितना रख देंगे बारह, तो ये हो जाएगा बारह का वर्ग गुणा ऊंचाई एच की जगह रख देंगे पांच। ठीक है, अब बारह के वर्ग को खोल लेंगे तो ये हो जाएगा एक बटा तीन गुणा पाई गुणा बारह गुणा बारह गुणा पांच। ठीक है, अब ये जो बारह है इसमें इस तीन का भाग देंगे तो हमें चार मिलेगा। ठीक है, तो हमने रख दिया, ये एक बटा तीन तो निक, चला जाएगा, निकल लेगा। ठीक है, पाई बचेगा। ठीक है, बारह में तीन का भाग दिया तो चार बचेगा, ठीक है, और ये बारह और पाँच बचेंगे, गुणा बारह गुणा पाँच, ठीक है। तो अब इसको हल कर लेंगे, ठीक है, बारह पंजे साठ, साठ गुणा चार दो सौ चालीस, तो हमारे शंकु का आयतन आ जाएगा दो सौ चालीस पाई सेंटीमीटर क्यूब, ठीक है। तो ये होगा हमारे प्रश्न के पहले भाग का उत्तर। इस शंकु का आयतन आ गया दो सौ चालीस पाई सेंटीमीटर क्यूब। हमें इसी प्रश्न में आगे पूछा है कि प्रश्नों सात और आठ में प्राप्त किए दोनों ठोसों के आयतनों का अनुपात ज्ञात कीजिए। तो प्रश्न सात में प्राप्त शंकु का आयतन था सौ पाई सेंटीमीटर क्यूब और प्रश्न आठ में इस प्रश्न में हमने शंकु का आयतन निकाला था दो सौ चालीस पाई सेंटीमीटर क्यूब। अब दोनों का अनुपात निकालना है तो पहले प्रश्न दोनों ठोसों के आयतनों का अनुपात क्या होगा, प्रश्न सात में प्राप्त शंकु के आयतन का अनु, शंकु का आयतन बटे प्रश्न आठ में प्राप्त शंकु का आयतन। प्रश्न सात में कितना शंकु का आयतन आया सौ पाई, तो हमने लिख दिया सौ पाई। प्रश्न आठ में कितना है दो सौ चालीस पाई, तो हमने लिख दिया दो सौ चालीस पाई, ठीक है। पाई से पाई कट जाएगा और एक जीरो से एक जीरो काट देंगे, ठीक है, तो हमें मिलेगा दस बटे चौबीस। फिर दो से काटेंगे ऊपर नीचे तो ऊपर बचेगा पाँच, नीचे बचेगा बारह। तो दोनों ठोसों का आयतन कितना, आयतनों का अनुपात कितना आ गया हमारा पाँच अनुपात बारह, ठीक है। अनुपात पूछा तो अनुपात में ही लिखना है। तो दोनों ठोसों के आयतनों का अनुपात होगा पाँच अनुपात बारह और यही हमारे प्रश्न का उत्तर भी होगा दोस्तों। प्रश्न नौ में दोस्तों हमें दिया गया है गेहूं की एक डेरी दस दशमलव पाँच मीटर व्यास और ऊंचाई तीन मीटर वाले एक शंकु के आकार की है, इसका आयतन ज्ञात कीजिए, ठीक है। इस डेरी को वर्षा से बचाने के लिए कैनवास, कैनवास मतलब त्रिपाल से ढका जाना है, वांछित कैनवास का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए, ठीक है। जो त्रिपाल है उसका क्षेत्रफल ज्ञात करना है जिससे हम इसको ढकेंगे शंकु के आकार के गेहूं की ढेरी को, ठीक है। तो दोस्तों शंकु गेहूं की ढेरी किस आकार की, शंकु के आकार की, तो हमने बना ली। अब इसकी शंकु ऊंचाई कितनी दे रखी है तीन मीटर, तो एच बराबर हमने ले लिया तीन मीटर और इसका व्यास दे रखा है साढ़े दस मीटर, तो डी बराबर ले लिया साढ़े दस मीटर। पर व्यास से हमारा कोई काम नहीं होता, हमें त्रिज्या निकालनी होती है। तो शंकु की त्रिज्या होगी आर बराबर डी बटा दो व्यास बटा दो, व्यास है साढ़े दस तो ये हो जाएगा साढ़े दस बटा दो, दस दशमलव पाँच में दो का भाग देंगे तो हमें मिलेगा पाँच दशमलव दो पाँच। तो त्रिज्या हमारी आ गई आर बराबर पाँच दशमलव दो पाँच मीटर, ठीक है। अब बस इसका आयतन निकालना है, तो शंकु के आयतन का सूत्र हमें पता है एक बटा तीन पाई आर स्क्वायर एच, ठीक है। सबके मान रख देते हैं, एक बटा तीन पाई की जगह रख दिया बाईस बटे सात, आर हमने निकाला पाँच दशमलव दो पाँच तो लिख दिया पाँच दशमलव दो पाँच का वर्ग, और एच दिया हुआ है तीन तो एच रख दिया हमने तीन, ठीक है। अब ये वाले तीन और ये तीन आपस में कट जाएंगे ऊपर नीचे वाले, ठीक है। तो हमारा क्या बचेगा बाईस बटे सात गुणा पाँच दशमलव दो पाँच का वर्ग है तो दो बार लिख देंगे पाँच दशमलव दो पाँच गुणा पाँच दशमलव दो पाँच। अब ये सात और ये पाँच दशमलव दो पाँच, इस पाँच दशमलव दो पाँच में सात का भाग देंगे तो हमें मिलेगा जीरो दशमलव सात पाँच, ठीक है। तो बाईस रह जाएगा इधर, फिर जीरो दशमलव सात पाँच और फिर ये आखिरी वाला पाँच दशमलव दो पाँच, ठीक है। अब इसका गुणा करेंगे तो हमें मिलेगा छियासी दशमलव छः दो पाँच मीटर क्यूब। तो शंकु का आयतन हमारा आ गया छियासी दशमलव छः दो पाँच मीटर क्यूब, ठीक है। तो ये हमारे इस प्रश्न के पहले भाग का उत्तर होगा।
अब प्रश्न के दूसरे भाग में दोस्तों हमें निकालना है इस डेरी से, डेरी को वर्षा से बचाने के लिए कैनवास से ढका जाना है वांछित कैनवास का क्षेत्रफल, ठीक है, यानी कि इस शंकु का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात करना है। वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल का सूत्र होता है पाई आर एल। यहाँ पर एल तिर्यक ऊंचाई होता है जो हमें दी नहीं गई है, तो पहले एल निकाल लेते हैं तिर्यक ऊंचाई। तो हम मान लेते हैं कि शंकु की तिर्यक ऊंचाई एल है, ठीक है। अब हमने अध्याय 13 के परिचय के वीडियो में पढ़ा था एल बराबर होता है अंडर रूट के अंदर R square then H square. R और एच तो हमें पता है, तो हम मान रख देते हैं एल बराबर हो जाएगा अंडर रूट के अंदर आर की जगह रख देंगे पाँच दशमलव दो पाँच, तो ये हो जाएगा पाँच दशमलव दो पाँच का स्क्वायर, धन एच की जगह रख देंगे तीन, एच का स्क्वायर तीन का स्क्वायर, ठीक है। अब पाँच दशमलव दो पाँच का वर्ग हो जाएगा सत्ताईस दशमलव पाँच छः दो पाँच और तीन का वर्ग हो जाएगा नौ, ठीक है। तो एल बराबर आ जाएगा हमारा अंडर रूट, इन दोनों को जोड़ेंगे, ठीक है, सत्ताईस और नौ जोड़ेंगे तो छत्तीस, तो एल बराबर हो जाएगा अंडर रूट के अंदर छत्तीस दशमलव पाँच छः दो पाँच। अंडर रूट को हल करेंगे तो हमें एल बराबर मिलेगा छः दशमलव जीरो पाँच लगभग, ठीक है, एग्जैक्ट नहीं होगा ये लगभग होगा। तो तिर्यक ऊंचाई हमारी आ गई छः दशमलव जीरो पाँच लगभग, ठीक है, तो हमने लिख दी छः दशमलव जीरो पाँच। अब बहुत आसान है, अब हमें आर पता है और एल पता है। हम जानते हैं शंकु के वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल का सूत्र होता है पाई आर एल, मान रख देंगे, ठीक है। तो ये कैनवास का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल कितना होगा, पाई की जगह रख दिया बाईस बटे सात, आर हमें पता है पाँच दशमलव दो पाँच, एल हमने निकाला है छः दशमलव जीरो पाँच, तो रख दिया हमने। अब ये पाँच दशमलव जीरो पाँच को सात से भाग देंगे तो हमें मिलेगा जीरो दशमलव सात पाँच, ठीक है। तो ये फिर बाईस बचेगा, सात तो हट चुका होगा, और पाँच दशमलव दो पाँच की जगह जीरो दशमलव सात पाँच और छः दशमलव जीरो पाँच वैसे ही रहेगा। इसको गुणा करेंगे तो कैनवास का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल हमें मिलेगा निन्यानवे दशमलव आठ दो पाँच मीटर स्क्वायर। लगभग क्यों कह रहे हैं इसको, क्योंकि जो तिर्यक ऊंचाई मिली थी एल वो लगभग मिली थी, तो ये गुणनखंड गुणनफल भी लगभग ही आएगा, ठीक है। तो हम कह सकते हैं वांछित कैनवास का क्षेत्रफल कितना होगा, निन्यानवे दशमलव आठ दो पाँच मीटर स्क्वायर लगभग, और यही हमारे प्रश्न का उत्तर होगा दोस्तों।
उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें, इस वीडियो को शेयर करें और अपने सभी हिंदी माध्यम के दोस्तों को हमारे चैनल के बारे में और हमारे वीडियो के बारे में बताएं, ताकि हिंदी माध्यम के अधिक से अधिक छात्र हमारे चैनल और वीडियोस का अधिक से अधिक लाभ ले सकें। धन्यवाद दोस्तों।